जो मान और मर्यादा है उसको कमज़ोर करने का काम भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए संजय जायसवाल जी कर रहे हैं। नफरत को बढ़ाओ और देश में राज करो, ये नीति बहुत दिन तक अब चलने वाली नहीं है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी में कोई बदलाव नहीं आने वाला है। भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है नफरत की राजनीति, भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है मंदिर मस्जिद की राजनीति, भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है हिंदू मुसलमान की राजनीति। उससे अलग जा कर के वो महंगाई के सवाल पर कोई बात नहीं कर सकते हैं, वो अग्निपथ के सवाल पर कोई बात नहीं कर सकते हैं, वो नौजवानों के रोज़गार के सवाल पर कोई बात नहीं कर सकते हैं। चुनाव आयोग को इस मामले में संज्ञान लेना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए कि आखिर आपको जानकारी कहाँ से मिली और इस तरह की जानकारी को आप बार-बार राजनीतिक लाभ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, यह अच्छी परंपरा नहीं है। लोकतंत्र को कमज़ोर करने वाली बातें भारतीय जनता पार्टी के द्वारा बार-बार की जाती हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. अभी संजय जायसवाल का एक जो उनका ट्वीट आया था RJD को विधायकों को धन्यवाद, ये मामला ठंडा ही नहीं हुआ था कि फिर से संजय जायसवाल ने उन्होंने RJD के विधायकों को फिर से धन्यवाद दे दिया। उन्होंने कहा कि ऐसी गलतियां RJD से बार-बार होती रहे और उसके लिए आज मैं RJD कार्यालय पहुंची हूं और एजाज अहमद जो कि प्रवक्ता हैं, हम उनसे बात करते हैं। एजाज जी, मुझे ये बताइए, अब तो आप लोगों के पास धन्यवाद का ये चल रहा है भाई, संजय जायसवाल बहुत धन्यवाद दे रहे हैं।
सबसे सबसे पहले तो मैं पूछना चाहता हूं संजय जायसवाल जी से कि जब चुनाव होता है तो गुप्त मतदान होता है और गुप्त मतदान को इन्होंने जिस तरह से प्रचारित करने का काम किया है, कहीं ना कहीं लोकतंत्र का इन्होंने मर्यादा है उसको समाप्त करने का काम किया है। और लोकतंत्र में मर्यादा और लोकतंत्र में जो बातें होती हैं वो गुप्त मतदान है तो गुप्त ही रहेगा, उसको ओपन करने वाले पर जो चुनाव आयोग है उसको कार्रवाई करनी चाहिए और पूछना चाहिए कि आपको किन लोगों ने बताया है कि किस पार्टी का वोट किस तरह से मिला। ये कहीं ना कहीं उन्होंने लोकतंत्र के जो अधिकार हैं उस पर हस्तक्षेप किया है और उन पर चुनाव आयोग को संज्ञान लेना चाहिए।
कल रितु जायसवाल भी उन्होंने कहा है कि ये गुप्त मतदान होता है तो उन्हें कैसे मालूम, आज उन्होंने फिर से धन्यवाद दिया है। तो बार-बार धन्यवाद दिया जा रहा है, आखिर कुछ न कुछ उन्हें तो आ, कुछ तो पता चला ही होगा।
मैं तो पूछ रहा हूँ बार बार उनसे भी कि गुप्त मतदान को आप किस तरह से लोगों के बीच प्रचारित करने का काम कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप उन तत्वों से तो नहीं मिल गए हैं जो आपको सारा बात बताने का काम कर रहे हैं। चुनाव आयोग को इस मामले में संज्ञान लेना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए कि आखिर आपको जानकारी कहाँ से मिली और इस तरह की जानकारी को आप बार-बार राजनीतिक लाभ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, यह अच्छी परंपरा नहीं है। लोकतंत्र को कमज़ोर करने वाली बातें भारतीय जनता पार्टी के द्वारा बार बार की जाती हैं और भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व इस मामले में चुप्पी साध लेता है, ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है। और लोकतंत्र का जो मान और मर्यादा है उसको कमज़ोर करने का काम भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए संजय जायसवाल जी कर रहे हैं।
वो कह रहे हैं कि यशवंत सिन्हा जी बोले थे कि अंतरात्मा की बात सुनने के लिए, और यही अंतरात्मा की बात सुनकर RJD हमारा सपोर्ट कर रही है और ऐसी गलतियां बार बार होती रहे।
देखिए जो देखिए जो उम्मीदवार होता है वो अपने वोटर्स से अपील करता है कि अंतरात्मा के आवाज़ पर, आप अपनी आवाज़ पर, अपनी सोच पर मुझे वोट कीजिए। उन्होंने अपील किया और उनकी अपील को लोगों ने सुना कि नहीं सुना, ये सिर्फ और सिर्फ संजय जायसवाल जी को ही सुनाई दे रहा है। ये कहाँ से आ गया, ये उनको स्पष्ट करना चाहिए।
अभी जदयू में भी बैठक चल रही है और bjp में भी बैठक चल रही है, जेपी नड्डा आने वाले हैं, क्या कुछ बदलाव आएगा?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में कोई बदलाव नहीं आने वाला है। भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है नफरत की राजनीति, भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है मंदिर मस्जिद की राजनीति, भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है हिंदू मुसलमान की राजनीति। उससे अलग जा कर के वो महंगाई के सवाल पर कोई बात नहीं कर सकते हैं, वो अग्निपथ के सवाल पर कोई बात नहीं कर सकते हैं, वो नौजवानों के रोज़गार के सवाल पर कोई बात नहीं कर सकते हैं। वो जिस तरह से खाने वाले सामानों पर, ख़ास तौर से अनाज पर आज़ादी के बाद पहली बार टैक्स लगाने का काम किया है, ये उस पर बात नहीं कर सकते हैं। ये तो सिर्फ और सिर्फ आम जनता को अपने तरीके से नफ़रत के माहौल में घोर करके अपनी राजनीतिक जो उनका एरा है उसको मजबूत करना चाहते हैं। लेकिन अब देश की जनता और बिहार की जनता भारतीय जनता पार्टी के सारी राजनीति को समझ चुकी है, अब इनके झांसा में आने वाले नहीं है। लोग सवाल कर रहे हैं कि किस तरह से आटे का भाव बढ़ रहा है, किस तरह से तेल का भाव बढ़ रहा है, किस तरह से पेट्रोलियम पदार्थों का भाव बढ़ रहा है, किस तरह से दूध, दही, छाछ, मक्खन, पनीर का दाम जीएसटी के अंतर्गत लाया गया। इस पर लोग सवाल कर रहे हैं। इस सवाल का जवाब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के पास नहीं है। उनके पास सिर्फ और सिर्फ सवाल का जवाब एक ही होता है, नफ़रत की राजनीति, नफ़रत की राजनीति, नफ़रत को बढ़ाओ और देश में राज करो। ये नीति बहुत दिन तक अब चलने वाली नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने सुना संजय जायसवाल जो कि लगातार RJD को धन्यवाद दे रहे हैं, RJD के विधायकों को धन्यवाद दे रहे हैं कि उनसे ऐस, उनसे ऐसी गलतियां होती रहे और हम लोगों के सपोर्ट में उन्होंने वोट किया है, इसके लिए धन्यवाद। लेकिन RJD जो है वो लगातार इनकार कर रही है इस बात से कि कोई भी विधायक हमारा bjp को सपोर्ट नहीं किया है। चलिए, अब ये तो बात की बात है, अब देखना यह होगा कि कौन से विधायक जो हैं उनका सपोर्ट किए थे। हालांकि मतदान जो होता है वो गुप्त रूप से होता है, तो ये संजय जायसवाल जी को ये कैसे पता। चलिए, फिलहाल के लिए बने रहें Live Bihar के साथ।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।